नमस्कार दोस्तों, competition academy के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। आशा करते हैं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। और इस समय आप लोगों के बैच में काव्यशास्त्र की इकाई चल रही है। काव्यशास्त्र की इकाई में आपने देखा कि काव्यशास्त्र की भूमिका पूरी आपको बताई गई और उसके बाद स्थापना काल में जो रस सिद्धांत है उस रस सिद्धांत की बात की गई। रस सिद्धांत के अलावा जो पांच और सिद्धांत हैं उन सिद्धांतों की बात की गई। अलंकार सिद्धांत, रीति सिद्धांत, ध्वनि सिद्धांत, वक्रोक्ति सिद्धांत, औचित्य सिद्धांत। और उन सिद्धांतों में रूपवादी सिद्धांत कौन से हैं उनकी चर्चा की गई। वस्तुवादी सिद्धांत कौन से कौन से हैं उनकी चर्चा की गई। आत्मवादी सिद्धांत कौन से हैं उनकी चर्चा की गई। और किसके स्थाप संस्थापक कौन है उनकी चर्चा की गई। भरत मुनि के रस सूत्र की जो व्याख्या की गई चार व्याख्याकारों के द्वारा उनकी पूरी चर्चा की गई। भट्टलोल्लट हैं, शंकुक हैं, भट्टनायक हैं, अभिनव गुप्त हैं, उनके दर्शन, उन्होंने निष्पत्ति के बारे में क्या कहा। तो इस तरीके से ये सारी चर्चाएं हो चुकी हैं। अब काव्य शास्त्र में अगर देखें तो काव्य शास्त्र में जो चीज़ें आपकी बच रही हैं वो है शब्द शक्ति। शब्द शक्ति, शब्द शक्ति है। काव्य के गुण और दोष हैं जो अब आपको आगे पढ़ना है। शब्द शक्ति पढ़ना है, काव्य के गुण और दोष पढ़ना है, काव्य के लक्षण पढ़ना है, काव्य हेतु जो कि आज हेतु और प्रयोजन की चर्चा आज की जाएगी। तो काव्य हेतु है, काव्य प्रयोजन है, अलंकार है। इतनी चीजें हम लोगों को भारतीय काव्यशास्त्र में पढ़ना है और इसके बाद में पाश्चात्य काव्यशास्त्र प्रारंभ हो जाएगा। आज का यह लेक्चर पब्लिश है, सभी लोगों के लिए है। जो भी हमारे चैनल पर व्यूवर्स हैं, जितने भी लोग देख रहे हैं, सभी को, सभी लोगों के लिए है। तो आइए शुरू करते हैं। काव्य हेतु। हेतु है क्या? हेतु मतलब होता क्या है? तो जिन कारणों से काव्य की सर्जना होती है उसे कहा जाता है काव्य हेतु। हेतु का शाब्दिक अर्थ होता है कारण, अतः काव्य कार्य है और हेतु उसका क्या है? कारण है। बाबू गुलाब राय ने कहा कि हेतु का अभिप्राय उन साधनों से है जो कवि की काव्य रचना में सहायक होते हैं। हेतु मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। तीन प्रकार कौन कौन से हैं? तो प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास। अब आप कहेंगे सर प्रतिभा क्या है, व्युत्पत्ति क्या है, अभ्यास क्या है? तो देखिए, प्रतिभा, व्युत्पत्ति, अभ्यास, इन तीनों की जब बात आती है कि प्रतिभा क्या है, व्युत्पत्ति क्या है, अभ्यास क्या है, तो प्रतिभा, प्रतिभा ये होती है, जैसे मान लिया कि आप कवि हैं, आप कवि हैं, तो जो प्रतिभा होती है वो कवि या किसी भी व्यक्ति के अंदर कोई ना कोई प्रतिभा विद्यमान होती है। सामर्थ्य, जिसे आप कहते हैं सामर्थ्य, प्रतिभा, प्रतिभा से कवि जो है वो सामर्थ्य प्राप्त करता है। व्युत्पत्ति क्या होती है? तो व्युत्पत्ति के द्वारा किसी भी काव्य को दोषमुक्त किया जाता है, कवि के द्वारा दोषमुक्त किया जाता है। किसके द्वारा? तो व्युत्पत्ति के द्वारा। और अभ्यास क्या करता है? तो अभ्यास प्रतिभा का पोषक है। अगर आपके अंदर कोई प्रतिभा है और आप अभ्यास नहीं करते हैं तो प्रतिभा क्या है, धीरे धीरे क्या होती है, क्षीण होती चली जाती है। तो अभ्यास माना गया है कि प्रतिभा का पोषक है। जैसे अभ्यास के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे, बहुचर्चित है अभ्यास के बारे में पंक्ति कि करत करत अभ्यास ते जड़मत होत सुजान, रसरी आवत जाते ही सिल पर परत निशान। तो ये माना गया है जो आलोचक हैं, उन आलोचकों में से कुछ आलोचक इन तीन को मानते हैं, कुछ दो को मानते हैं, कुछ इसमें प्रतिभा को ही केवल मुख्य मानते हैं। कुछ आलोचक ऐसे भी हैं जिन्होंने इसके स्थान पर अलग नाम भी दिया है। तो यहाँ पर एक एक की चर्चा हम लोग करते चलेंगे। तो यहाँ पर आपने ये तो समझ लिया होगा कि काव्य हेतु क्या है, काव्य हेतु कितने प्रकार के होते हैं होते हैं, काव्य हेतु का अर्थ क्या है, ये चीजें आपके समझ में आ गई होंगी। आचार्य, अलग अलग आचार्यों ने क्या कहा है तो उन सब की चर्चा हम लोग करते चलेंगे। रीति संप्रदाय के प्रतिष्ठापक आचार्य वामन ने काव्य हेतु के स्थान पर काव्यांग शब्द का प्रयोग किया और उन्होंने लिखा कि लोको विद्या प्रकीर्ण काव्यालंकार, यानी वामन के अनुसार काव्य हेतु कौन कौन से हैं? तो लोक व्यवहार, विद्या और प्रकीर्ण। लोक व्यवहार, विद्या और प्रकीर्ण, ये तीन होते हैं। लोक लोक व्यवहार ये तो आप जानते ही हैं। विद्या, विद्या में क्या आएगा? वह विद्या में आपका शब्द शास्त्र है, शब्द शास्त्र वो भी विद्या के ही तहत आएगा। छंद शास्त्र है वो भी आपका विद्या के ही तहत आएगा। जो कला है वो कलाएं वो सब किसके तहत आएंगी? विद्या शास्त्र के अंतर्गत आएंगी। और प्रकीर्ण, प्रकीर्ण मतलब काव्य परिचय, प्रकीर्ण मतलब काव्य परिचय है, अभियोग है, उद्योग है, वृद्ध सेवा है, आक्षेपण है, प्रतिभा है, अवधान है। तो यहाँ पर प्रकीर्ण के अंतर्गत छह तत्व माने गए हैं। वो छह कौन कौन से हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने दे दिया है कि छह कौन कौन से हैं। भामह ने प्रतिभा को अधिक महत्व दिया। प्रतिभा, शक्ति और व्युत्पत्ति तीन होते हैं, जिसमें से भामह की अगर बात करें तो भामह ने काव्य हेतु के संबंध में लिखा भी है कि शब्दार्थ विधेय, शब्दार्थ विधेय विज्ञाय कृत्य द्वि दुपसनाम यानी शब्द और अर्थ का सम्यक ज्ञान, काव्य मर्मज्ञों की उपासना करना और अन्य रचनाओं का अवलोकन करके काव्य में प्रवृत्त होना चाहिए। यानी भामह के अनुसार अगर देखें तो कहने का आशय यह है कि अभ्यास ही काव्य रचना का मूल है। यही नहीं, प्रतिभा को मूल हेतु के रूप में स्वीकृत करते हुए कहते हैं कि काव्यम तु जायते जातु कस्य चित्त प्रतिभावतः, ना हो गया है, टाइपिंग मिस्टेक है, प्रतिभावतः अर्थात काव्य किसी किसी प्रतिभाशाली में कभी कभी स्फुरित होता है। और इतना ही नहीं, उनके अनुसार गुरु उपदेश से जड़ बुद्धि भी शास्त्र का अध्ययन कर सकता है, परंतु काव्य का निर्माण तो कोई प्रतिभावान ही कर सकता है। तो इस प्रकार आचार्य भामह द्वारा काव्य रचना के दो हेतुओं की चर्चा की गई, प्रतिभा और अभ्यास। ये कहीं पर लिख लें, प्रतिभा और अभ्यास, प्रतिभा और अभ्यास। आचार्य दंडी ने प्रतिभा, शास्त्र ज्ञान और अभ्यास को काव्य हेतु माना है। आचार्य दंडी ने किसको किसको माना? तो प्रतिभा को माना, शास्त्र ज्ञान को माना और अभ्यास को माना। आचार्य दंडी लिखते हैं कि नैसर्गिकी चा प्रतिभा श्रुतम चा बहु निर्मलम, नैसर्गिक चा प्रतिभा श्रुत चा बहु निर्मलम। यानी यहाँ पर आचार्य दंडी ने यह समझाने की कोशिश की कि विभिन्न प्रकार के शास्त्रों के ज्ञान और काव्य की, काव्य के निरंतर अभ्यास के कारण ईश्वर द्वारा प्राप्त नैसर्गिक प्रतिभा काव्य रचना में प्रवृत्त होती है। काव्य रचना के इच्छुक व्यक्ति को आलस्य का परित्याग करके इसमें प्रवृत्त होना चाहिए। रुद्रट और कुंतक ने शक्ति, उत्पत्ति और अभ्यास को काव्य हेतु माना। कुंतक प्रतिभा को काव्य हेतु के रूप में स्वीकार करते हैं। कुंतक जो है वो प्रतिभा को काव्य हेतु के रूप में स्वीकार करते हैं, यहाँ अलग नाम दिया गया है। शक्ति को प्रतिभा ही कहा जाता है, प्रतिभा तो प्रतिभा के रूप में स्वीकार किया है। उनके अनुसार नौ नौन मेष शालिनी प्रतिभा सर्वत्र अपूर्व निर्माण में सक्षम है। वहीं अगर बात करें राजशेखर की तो एक थोड़ा सा भिन्न है, उसे लिख लें फिर आगे लिखाते हैं। राजशेखर के बारे में लिख लें कि राजशेखर ने राजशेखर ने चार काव्य हेतु माना है, चार काव्य हेतु माना है। एक तो प्रतिभा हो गया, दूसरा व्युत्पत्ति हो गया, तीसरा अभ्यास हो गया, और एक चौथा जो उन्होंने अलग माना है जिसका नाम है समाधि। समाधि, समाधि, समाधि मतलब होगा एकाग्रता। समाधि मतलब एकाग्रता। यहां समाधि से आशय है एकाग्रता से। रुद्रट ने प्रतिभा के दो भेद माना है, सहजा और उत्पाद्या। किसने माना है? तो रुद्रट ने माना है। यह रुद्रट की उक्ति है। आचार्य मम्मट ने शक्ति, निपुणता, अभ्यास इन तीनों को सम्मिलित रूप से काव्य हेतु माना है और उन्होंने लिखा है कि शक्ति, निपुणता, लोकशास्त्र, काव्यान्वेक्षणात् और काव्य शिक्षाभ्यास इत हेतुस्त भवे। तो आचार्य मम्मट ने शक्ति, निपुणता और अभ्यास, यानी शक्ति, प्रतिभा, निपुणता और अभ्यास के काव्य के तीन हेतु हैं। कहते हैं परवर्ती आचार्यों में भोज हैं, अग्नि पुराणकार हैं, कविराज विश्वनाथ हैं, जगन्नाथ हैं, इन सभी ने काव्य हेतु के अंतर्गत इन्हीं तीनों की चर्चा की है, शक्ति, निपुणता और अभ्यास की। कवि में संस्कार रूप में विद्यमान शक्ति, लोक व्यवहार, शास्त्र, काव्य आदि के पर्यालोचन से उत्पन्न निपुणता और काव्य मर्म को जानने वाले गुरु की शिक्षा के अनुसार काव्य निर्माण का अभ्यास, और यही तीनों समस्त रूप से काव्य के हेतु हैं। आप लोग बहुत ही साधारण रूप में जानते ही होंगे ये चीज कि काव्य की जो प्रेरणा है, जो मैंने अभी आपको बताया कि तीन प्रकार होते हैं, प्रतिभा, व्युत्पत्ति, व्युत्पत्ति और अभ्यास। ये तीनों चीज आप लोग जानते हैं, अभी मैंने समझाया। देखिए, प्रतिभा जो होती है, काव्य की प्रेरणा किससे मिलती है? अनुभूति से मिलती है। और अनुभूति किससे होगी? जब प्रतिभा होगा तभी तो अनुभूति होगी। किसी के अंदर प्रतिभा है ही नहीं तो अनुभूति कहाँ से होगी? तो काव्य की जो प्रेरणा है, काव्य का जो हेतु है, वो प्रतिभा ही है और इसी प्रतिभा से ही हमको अनुभूति होती है। तो यह अंतःकरण की उद्भावित क्रिया से होती है। और जब किसी के अंदर प्रतिभा होगी, काव्य रचेगा, तो उसमें उचित अनुचित न होने पाए, काव्य दोष न आए, ये किसके कारण होगा? व्युत्पत्ति के कारण होगा कि उचित अनुचित आ, क्या है क्या नहीं है। और उचित अनुचित का सही प्रयोग प्रतिभा जब होगी तभी आदमी कर पाएगा। और ये तीनों तभी संभव है जब आप लगातार अभ्यास करते रहेंगे।
तो काव्य की प्रेरणा अनुभूति से मिलती है। आप देखेंगे तो साहित्य में आप देखिए, तुलसीदास ने जो रामचरितमानस लिखा, रामचरितमानस, रामचरितमानस लिखा, तो रामचरितमानस लिखने का हेतु क्या है? इनकी प्रेरणा, इनके रामचरितमानस की प्रेरणा क्या है, हेतु क्या है? तो इनके अंदर प्रतिभा थी, इनको अनुभूति हुई। किस चीज की अनुभूति हुई? तो हृदय से सुबुद्धि की अनुभूति, हृदय से सुबुद्धि की अनुभूति, हृदय से सुबुद्धि की अनुभूति। और यह सुबुद्धि का उल्लास किससे हुआ? तो शिव की कृपा से हुआ है। तो रामा रामचरितमानस जो है, रामचरितमानस का हेतु क्या है? सुबुद्धि है। ऐसे सूरदास को देखें, सूरदास का जो सूर सागर है वो उसका हेतु क्या है? उनको अनुभूति कहाँ से हुई, प्रेरणा कहाँ से मिली? तो प्रभु की दिव्य दृष्टि से मिली। निराला का सरोज स्मृति आप देखिए, निराला का सरोज स्मृति देखिए, तो उनको अनुभूति जो हुई वो कहाँ से अनुभूति हुई? उनके अंदर प्रतिभा थी और जब प्रतिभा थी तभी उनको अनुभूति हुई, काव्य की प्रेरणा मिली और अनुभूति हुई किसकी? तो अपने पुत्री के शोक में उन्होंने लिखा और शोक से जो अनुभूति हुई उसी अनुभूति को उन्होंने सरोज स्मृति में लिखा। ऐसे ही आप राम की शक्ति पूजा इनका देख लीजिए, या ऐसे ही माखनलाल चतुर्वेदी की पुष्प की अभिलाषा देख लीजिए। पुष्प की अभिलाषा, पुष्प की अभिलाषा, पुष्प की अभिलाषा का हेतु क्या है? तो राष्ट्रीयता, राष्ट्रीयता की अनुभूति, राष्ट्रीयता की अनुभूति, यानी उनमें प्रतिभा थी और उसी प्रतिभा के कारण क्या है, राष्ट्र की अनुभूति उनको हुई और यही इसका हेतु है। कैदी और कोकिला राष्ट्र की अनुभूति। भवानी प्रसाद मिश्र गीत फरोश जो लिख रहे हैं वो गीत फरोश क्या व्युत्पत्ति से हुई है? नहीं, प्रतिभा। और उनको किसकी अनुभूति हुई? तो जो कवि हैं, कवियों की जो वेदना है, जो कवियों की स्थिति है, उसकी अनुभूति हुई। तो इस तरीके से चीज़ों को आप समझते चलेंगे, उदाहरण के रूप में लेते चलेंगे तो चीज़ें आपको रट जाएंगी, चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। कुंतक ने प्रतिभा को महत्व दिया और कुंतक ने प्रतिभा को महत्व देते हुए लिखा कि प्राक्त नादयतम नाद्यतन संस्कार परिपाक प्रौढ़ा प्रतिभा कच दियो कवि शक्ति, अर्थात पूर्व और वर्तमान जन्म के संस्कारों से मिली कवित्व शक्ति ही प्रतिभा है। काव्य हेतु पर सर्वप्रथम विचार अग्नि पुराण में किया गया।
अग्नि पुराण में किया गया। कहा गया नृत्य दुर्लभ लोके विद्या तत्र दुर्लभ सुदुर्लभा कवित्व दुर्लभ तत्र शक्ति सुदुर्लभा। तो ये किसमें कहा गया? अग्नि पुराण में कहा गया। राजशेखर ने काव्य मीमांसा में, राजशेखर ने काव्य मीमांसा में काव्य हेतु को काव्य माता कहा। ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है कि का, काव्य हेतु को काव्य माता किसने कहा है, यानी काव्य हेतु ही मूल है। किसी काव्य का मूल क्या है? काव्य हेतु यानी काव्य माता है। इन्होंने श्यामदेव और आचार्य मंगल के मतों का समन्वय करके अपना मत दिया। अब श्यामदेव का मत क्या है और आचार्य मंगल का मत क्या है? श्यामदेव ने काव्य कर्म में कवि की समाधि यानी एकाग्रता सर्वोत्कृष्ट साधन माना और मंगल ने अभ्यास को प्रधान कारण माना। तो राजशेखर ने समाधि और अभ्यास का समन्वय करके काव्य हेतु दिया है, यानी आनंदवर्धन ने व्युत्पत्ति और प्रतिभा दोनों को काव्य हेतु मानते हुए भी प्रतिभा को विशेष महत्व दिया है। वहीं पंडित राज जगन्नाथ ने प्रतिभा को ही काव्य हेतु माना। प्रतिभा की व्याख्या करते हुए उन्होंने लिखा है कि काव्य निर्माण के लिए अनुकूल शब्दों की उपस्थिति का नाम प्रतिभा है। तस्य चा कारण कविगता केवला केवलाम प्रतिभा सा च काव्य घटनानुकूल शब्दार्थो परिस्थिति। तुलसीदास ने रामचरित की रामचरित मानस की रचना का हेतु में हृदय के सुबुद्धि के उल्लासित होने की बात कही है, और यह सुबुद्धि उल्लास किससे मिली है? शिव की कृपा से हुआ है। उन्होंने लिखा है, क्या लिखा उनका पद है कि शंभु प्रसाद सुमति हिय तुलसी, शंभु प्रसाद सुमति हिय तुलसी रामचरित मानस कवि तुलसी। तो भक्त कवि तुलसी की काव्य रचना का हेतु उनकी सुबुद्धि थी जो उनको शिव की कृपा से प्राप्त हुई या जागृत हुई। तुलसीदास पर शिव की कृपा का कारण उनका संस्कारशील होना ही माना जाता है। रीतिकाल में सुखदेव ने कहा है कि कारण देव प्रसाद जी शक्ति कहत सब कोई और विपत वितपत अरु अभ्यास मिली त्रय बिनु काव्य न होए। इन तीनों के बिना काव्य होना संभव नहीं है। शक्ति, अभ्यास, प्रतिभा, तो इनके बारे शक्ति, व्युत्पत्ति और अभ्यास। रीतिकाल में ही श्रीपत ने अपने रचना काव्य सरोज में कहा है कि शक्ति निपुणता, लोकमत, व्युत्पत्ति और अभ्यास, यानी इन्होंने शक्ति यानी प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास, शक्ति निपुणता, लोकमत, व्युत्पत्ति और अभ्यास और प्रतिभा ते होत है ताको ललित प्रकाश। तो ये किसका कथन है? श्रीपत का कथन है। भिखारी दास ने भी कहा है कि शक्ति कवित्व बनाई वे की जिह जन्म नक्षत्र मैं दीन मैं दीन विधात है, काव्य की रीत सिखी सो कबिन सो देख सुनी बहुलोक की बातें। कई बार भिखारी दास का यह पद परीक्षाओं में पूछा गया है कि काव्य की रीत सिखी सो कबिन सो। तो इस तरीके से यहाँ पर आपने देखा कि किसके इसके बारे में किसने क्या कहा है। अब एक एक की चर्चा हम लोग करते चलेंगे। प्रतिभा काव्य हेतु, जो तीन काव्य हेतु हैं, उन तीन काव्य हेतु में सबसे पहले प्रतिभा की बात करेंगे, जो कि मुख्य है। प्रतिभा हमारा तीनों में मुख्य है, क्योंकि ज़्यादातर आलोचकों ने इसी प्रतिभा को ही काव्य हेतु माना है, या अगर तीनों को माना है तो सर्वप्रमुख किसे माना? प्रतिभा को ही माना। यही काव्य सामर्थ्य प्रदान करता है कवि को। तो प्रतिभा से तात्पर्य है काव्य सृजन शक्ति, इसीलिए प्रतिभा का अन्य नाम शक्ति भी है। अभिनव भारती के ध्वन्यालोक में कहा गया है शक्ति प्रतिभानम। अभिनव गुप्त और पंडित राज जगन्नाथ ने प्रतिभा को ही सर्वोपरि माना है। प्रतिभा को ही सर्वोपरि माना है किसने किसने? अभिनव गुप्त और पंडित राज जगन्नाथ ने। अभिनव गुप्त पंडित राज जगन्नाथ ने प्रतिभा को ही सर्वोपरि माना है। अभिनव गुप्त कहते हैं प्रतिभा अपूर्व वस्तु निर्माण क्षमा प्रज्ञा। तो पंडित राज जगन्नाथ क्या कहते हैं कि तस्य चा कारणम कवि गता केवलाम प्रतिभा। वही निर्मला जैन ने रस सिद्धांत और सौंदर्य शास्त्र में कहा, ये भी रचना पूछी जा सकती है, ध्यान रखिएगा। रस सिद्धांत और सौंदर्य शास्त्र रचना किसकी है? निर्मला जैन की। इसमें उन्होंने कहा कि संस्कृत काव्यशास्त्र में आचार्यों ने प्रतिभा को प्रधान माना, यद्यपि वामन ने प्रतिभा को कवित्व का बीज कहा है। कवित्व बीजम प्रतिभानम कवित्व बीजम, किसने कहा है? वामन ने कहा है। यानी वामन के अनुसार ये जो प्रतिभा है वो जन्म जन्मांतर से से संचित संस्कार विशेष हैं। और आचार्य रुद्रट भी खैर इसको स्वीकार करते हैं। कश्मीरी शैव दर्शन में प्रतिभा को विश्व सर्जना की मूल शक्ति के रूप में प्रतिष्ठित किया गया है। प्रतिभिज्ञा दर्शन की एक शाखा है कुल सिद्धांत, और इस कुल सिद्धांत के प्रतिष्ठापक प्रतिष्ठापक हैं महेश्वरानंद। महेश्वरानंद की किताब है महार्थ मंजरी, और उस महार्थ मंजरी में भाषा शक्ति के रूप में एक प्रकार से प्रतिभा शक्ति की ही महत्व की प्रतिष्ठा की गई है, जिसे कहा गया है कौलिक शक्ति। यानी प्रतिभा को और किस नाम से जाना गया है प्रतिभिज्ञा दर्शन के तहत, तो प्रतिभिज्ञा दर्शन के तहत प्रतिभा को ही कौलिक शक्ति कहा जाता है। तो कुल सिद्धांत की कौलिक शक्ति को व्याकरण विद्वानों ने पराशक्ति या परा प्रतिभा कहा है।
आचार्य अभिनव गुप्त ने अभिनव गुप्त ने पराशक्ति या परा प्रतिभा के नाम से जिस चिन्मयी शक्ति का विचार विवेचन किया है, वह परमानंद रूप परा और काव्योत्सभूत प्रतिभा का सुंदर सामंजस्य दर्शन है। प्रतिभा को लोकोत्तरता पर प्रतिभा की लोकोत्तरता पर विचार करते हुए आचार्य महिम भट्ट ने उसे शिव के तृतीय नेत्र के तुल्य बताया। यह भी पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि प्रतिभा को किसने क्या कहा है। प्रतिभा को शिव का तृतीय नेत्र किसने कहा है? तो महिम भट्ट ने कहा है। भट्टतौत ने काव्य कौतुक में कहा कि अर्थ या वर्ण विषय को नए नए रूप में प्रकट करने वाली प्रज्ञा प्रतिभा प्रज्ञा प्रतिभा है। प्रज्ञा नौ नौन्मेषशालिनी प्रतिभा मतः, यानी इनके अनुसार नौ नौ नौन्मेष शालिनी प्रज्ञा ही प्रतिभा है। यह सर्वथा नूतन और अद्भुत की रचने अद्भुत की रचने के प्रति सजग सदा जागरूक रहती है, सदा जागरूक रहती है। वहीं अगर राजशेखर की बात करें तो राजशेखर ने समाधि और अभ्यास से समाधि और अभ्यास से उत्पन्न शक्ति को काव्य हेतु माना। सहजा, आहार्य और औपदेशिकी प्रतिभा के आधार पर कवियों ने तीन प्रकार सारस्वत, आभ्यासिक और औपदेशिक माना है। राजशेखर कहते हैं कि सर्वथा अपूर्वता और नूतनता का निर्माण करने वाली शक्ति का नाम प्रतिभा है। आचार्य पंडित राज जगन्नाथ के अनुसार वर्णन के अनुकूल शब्दार्थ प्रस्तुत करने वाली कवि शक्ति का नाम प्रतिभा है। तो प्रतिभा को ही लोगों ने, जो आचार्य थे उस समय के या जो बाद में आलोचक हैं, उन लोगों ने सभी ने, सभी मतलब कहने का मतलब कि दो तिहाई लोगों ने प्रतिभा को ही प्रमुखता दी है। राजशेखर ने कविता के दो, प्रतिभा के दो भेद माना, कारित्री और भावत्री। कारित्री ये कवि में होता है और भावत्री ये प्रतिभा में होता है। कारित्री कवि में होता है, भावत्री पाठक में होता है। तो प्रतिभा या बुद्धि के तीन रूप हैं, स्मृति, मति और प्रज्ञा। स्मृति अतीत से संबंधित है, मति वर्तमान से संबंधित है, प्रज्ञा भविष्य से संबंधित है। तो स्मृति, मति और प्रति प्रज्ञा यानी अतीत, वर्तमान और भविष्य।
काव्य प्रकाश के टीकाकार विद्याधर चक्रवर्ती ने प्रज्ञा को त्रैकालिक घोषित किया है। तीनों कालों में नूतन की उन्मेषशालिनी प्रज्ञा ही प्रतिभा है, ये काव्य प्रकाश के टीकाकार विद्याधर चक्रवर्ती का मानना है। प्रतिभा का कार्य क्या है? तो कवि में नूतन कल्पनाएं जागृत करती है प्रतिभा। अगर नूतन कल्पनाएं जागृत न कर रही होती तो क्या माखनलाल चतुर्वेदी कैदी और कोकिला लिखते? क्या भवानी प्रसाद मिश्र गीत फरोश लिखते? कवि को भावहीन, भावहीन और सौंदर्यानुभूति करने की क्षमता देती है। कवि की कल्पनाओं को गोचर रूप देने के लिए चित्र विधान करती है। प्रतिभा के कार्य अनंत हैं, इसलिए इस प्रतिभा को पार्वती शक्ति भी कहा जाता है। पंडित राज जगन्नाथ ने कहा है कि सा काव्य घटनानुकूल शब्दार्थो परिस्थिति, तो प्रतिभा को पार्वती शक्ति भी कहा जाता है। प्रतिभा के साथ ही उत्पत्ति और अभ्यास का कैसा संबंध है? तो पोष्य पोषक संबंध है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि जो अभ्यास है, अभ्यास का क्या कार्य है और प्रतिभा का क्या कार्य है? तो प्रतिभा का कार्य होता है कि काव्य को दोषमुक्त करना, सॉरी व्युत्पत्ति और अभ्यास। तो जो व्युत्पत्ति होता है, व्युत्पत्ति का कार्य क्या होता है? काव्य को दोषमुक्त करना। और जो अभ्यास होता है, अभ्यास का क्या कार्य होता है? तो ये प्रतिभा का पोषक के रूप में जाना जाता है। तो एक तरीके से अगर देखें तो प्रतिभा का पोषक कौन है? व्युत्पत्ति और अभ्यास। तो प्रतिभा हमारा क्या है? पोष्य है। प्रतिभा पोष्य है और ये दोनों उसके पोषक हैं, यानी व्युत्पत्ति और अभ्यास। तो इनमें पोष्य पोषक का संबंध है। जयदेव ने प्रतिभा, निपुणता और अभ्यास को काव्य हेतु माना है। उन्होंने कहा है कि व्युत्पत्ति और अभ्यास सहित प्रतिभा ही काव्य हेतु है। जैसे मिट्टी पानी के संयोग से बीज बढ़कर लता के रूप में व्यक्त होता है, वैसे ही प्रतिभा है। हेमचंद्र ने शब्दानुशासन में प्रतिभा को काव्य हेतु, व्युत्पत्ति और अभ्यास को उपकारक माना है। यानी प्रतिभा काव्य हेतु है, व्युत्पत्ति और अभ्यास उसका क्या है? उपकारक है, उपकारक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने प्रतिभा को अंतःकरण की उद्भावित क्रिया के रूप में व्याख्यायित किया है। हेलो, हाँ सर, क्लास हो रही है, अभी कॉल कर रहे हैं आपको हम।
तो उद्भावित क्रिया के रूप में व्याख्यायित किया है। व्युत्पत्ति काव्य हेतु की बात करें, जो हमारा यहाँ पर काव्य हेतु है, दूसरा काव्य हेतु वो है व्युत्पत्ति। अब यहाँ पर जो व्युत्पत्ति है, व्युत्पत्ति से क्या से है? देखिए, व्युत्पत्ति या व्युत्पन्नता, व्युत्पत्ति या व्युत्पन्नता, व्युत्पन्नता, तो यहाँ पर चाहे व्युत्पत्ति कहें चाहे हम व्युत्पन्नता कहें, तो व्युत्पन्नता का अर्थ होता है संस्कार मार्जन, संस्कार मार्जन यानी काव्य में संस्कार, काव्य को संस्कार का अर्थात अर्थात क्या होगा, जो अभी मैंने आपको बताया, काव्य को दोष मुक्त करना। तो संस्कार मार्जन का अर्थ हम ये भी कह सकते हैं बहुज्ञता का अर्जन, बहुज्ञता का अर्जन, तो प्रतिभा से उसे संयोजित करना, यानी शास्त्र ज्ञान, लोक ज्ञान, परंपरा, शब्द स्मृति या विधान को, छंद शास्त्र, चित्रकला, काव्य कला आदि, तो समग्रता से मंडित करना ही व्युत्पन्नता है, दोषमुक्त करना ही व्युत्पन्नता है या व्युत्पत्ति है। तो प्रतिभा के साथ विविध परंपराओं के ज्ञानादि तत्व आदि रचना में नहीं है तो वह अपने को संपूर्णतः स्फुरित नहीं कर पाती। ऐसी स्थिति में उसके लिए व्युत्पन्नता एक महत्वपूर्ण तत्व है और इसको कई प्रकार से लोगों ने परिभाषित भी किया है। राजशेखर ने अपने पूर्ववर्ती मतों का इस संदर्भ में उल्लेख किया है बहुज्ञता के रूप में, और कहते हैं कि कवि का उचित अनुचित का विवेक ही बहुज्ञता है या कवि का उचित अनुचित विवेक ही व्युत्पत्ति है। मंगल जो आचार्य थे वो भी ऐसे ही थे, उन्होंने यही स्वीकार किया है। तो इधर राजशेखर ने कहा कि उचित अनुचित का विवेक ही व्युत्पत्ति है, राजशेखर ने भी यही कहा। तो राजशेखर ने जो ये कहा है कि उचिता अनुचित विवेको व्युत्पत्ति, ये कथन ध्यान रखिएगा, परीक्षा में पूछा जा सकता है। आचार्यों ने व्युत्पत्ति को प्रतिभा का संस्कारक, उपकारक, पोषक कारक माना है। उत्पत्ति का अर्थ बहुज्ञता भी है। अब इसके बाद में अभ्यास की बात कर लें। आचार्य मंगल ने इसे मूल काव्य हेतु माना है। राजशेखर ने काव्य मीमांसा में कहा है कि निरंतर प्रयास करते रहना ही अभ्यास है। सभी आचार्यों ने अभ्यास को प्रतिभा का पोषक हेतु माना और कहा जाता है कि करत करत अभ्यास ते जड़मत हो तो सुजान, रसरी आवत जाते ही सिल पर परत निशान।
तो प्रतिभा से कवि शब्दार्थ सामर्थ्य प्राप्त करता है, व्युत्पत्ति से काव्य को दोषमुक्त करता है और अलंकारादि या अभ्यास से जो होता है वो काव्य तत्व उसे समृद्ध करते हैं। नंददुलारे वाजपेयी कहते हैं कि काव्य की प्रेरणा अनुभूति से मिलती है। यह स्वतः एक अनुभूत एक अनुभूत तथ्य है। प्रतिभा ही काव्य का हेतु है। हीगल ने कहा है, अगर पाश्चात्य विचारकों में हम बात करें, पाश्चात्य विचारकों में थोड़ा सा अगर बात करें तो हीगल ने कहा है कि मानव का जन्मजात सौंदर्य प्रेम, आत्म प्रदर्शन, अनुकरण की प्रवृत्ति साहित्यिक या साहित्य सृजन की मूल प्रेरणाएं हैं। यानी कहीं ना कहीं इन्होंने भी प्रतिभा और अंतःकरण को ही मूल का मूल काव्य हेतु माना है। वहीं प्लेटो ने काव्य हेतु के लिए पांच चीजें बताई। प्लेटो का मानना है कि प्रतिभा तो है ही है, प्रतिभा के साथ साथ चिंतन भी है, अध्ययन भी है, अभ्यास भी है और शिक्षक भी है। अब यहाँ पर शिक्षक की अगर बात करें तो शिक्षक से आशय क्या हो जाएगा, शिक्षक किसके तहत रहेंगे, तो ये आएंगे अभ्यास के तहत। मूल तीन ही है, लेकिन उसमें अलग अलग भाग लोगों ने किया है। अभ्यास के तहत ही भाई शिक्षक क्या कराता है, आपको प्रैक्टिस कराएगा, अभ्यास कराएगा, चीजों को बताएगा, तो अभ्यास के ही तहत आएगा। अध्ययन, अध्ययन से ही क्या होता है, अध्ययन से ही तो व्युत्पत्ति होगी, बहुज्ञता होगी, दोषमुक्त होगा काव्य। चिंतन से ही तो ये चीज होगी। तो चिंतन और अध्ययन ये दोनों किसके तहत आएंगे, व्युत्पत्ति के तहत आएंगे, और प्रतिभा तो आपको पता है। तो इस तरीके से प्लेटो ने अलग अलग नाम दिया, जबकि ये प्रतिभा, चिंतन और अध्ययन व्युत्पत्ति के तहत आएगा, अभ्यास और शिक्षक अभ्यास के तहत आएंगे। ऐसे ही अगर अरस्तु की बात करें तो अरस्तु ने कहा सात होते हैं, प्रतिभा, सजगता, अभ्यास, चिंतन, कला, चमत्कार, अध्ययन। लेकिन अगर इन पर आप गौर करें तो मूल रूप से तीन ही आएंगे जो पढ़ाया गया आपको, प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास। ऐसे वर्ड्सवर्थ के अनुसार काव्य सर्जना हेतु कौन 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 कितने हैं, चार हैं। क्रोचे के अनुसार चार हैं। फ्रायड ने वासना के दमन की स्वस्थ प्रवृत्ति ही काव्य की प्रेरणा माना। एडलर ने मनुष्य के अहम के स्थापना की प्रवृत्ति को काव्य का प्रेरणा माना। ये कई बार जो अहम की स्थापना है परीक्षा में पूछा जा चुका है। दमन की प्रवृत्ति कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। मैथिली शरण गुप्त की अगर बात करें तो मैथिली शरण गुप्त ने जो एडलर का क्षतिपूर्ति सिद्धांत है उसी को मान्यता दी और साकेत के पहले सर्ग में उन्होंने कहा कि जो अपूर्ण कला उसी की पूर्ति है। तो वहीं अज्ञेय ने भी इसका समर्थन किया और त्रिशंकु में लिखा है कि कला सामाजिक अनुपयोगिता की अनुभूति के विरुद्ध अपने को प्रमाणित करने का प्रयत्न अपर्याप्तता के विरुद्ध विद्रोह है।
तो अपने को प्रमाणित करना, सेल्फ एसर्शन, अपने को प्रमाणित करना यानी सेल्फ एसर्शन का ही अनुवाद है। इसके अलावा डॉक्टर नगेंद्र है, इलाचंद जोशी हैं, देवराज उपाध्याय हैं, इन्होंने भी आधुनिक हिंदी साहित्य का मूल्यांकन में मनोविश्लेषण को ही आधार माना है। जबकि मार्क्सवादी चिंतकों की अगर बात करें, मार्क्सवादी चिंतकों की अगर बात की जाए तो उन्होंने काव्य को सामूहिक भाव, काव्य को सामूहिक भाव की अनुभूति से प्रेरित माना है। तो इस तरीके से यहाँ ने, यहाँ पर आपने देखा काव्य हेतु। अब इसके बाद में जो दूसरा लेक्चर आपको अभी तुरंत मिलने जा रहा है वो होगा काव्य प्रयोजन का। तो काव्य हेतु, काव्य प्रयोजन आज हो जाएगा। कल आप लोगों को जो लेक्चर मिलेगा वो काव्य के गुण और दोष पर मिल जाएगा, साथ साथ में शब्द शक्ति पर भी मिल जाएगा। तो इस तरीके से कल आप लोगों का भारतीय काव्यशास्त्र समाप्त हो जाएगा। कल भारतीय काव्यशास्त्र समाप्त हो जाएगा। मंडे से आपका पाश्चात्य काव्यशास्त्र प्रारंभ होगा। मंडे से, सोमवार से आप लोगों का पाश्चात्य काव्यशास्त्र प्रारंभ होगा। पाश्चात्य काव्यशास्त्र कहीं लिखना चाहें तो आप लिख लें पाश्चात्य काव्यशास्त्र। बाकी अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर नंबर लिखा हुआ है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इस नंबर पर आप फ़ोन करके या व्हाट्सएप करके फीस और सारी जानकारी ले सकते हैं। और इसी काव्य हेतु और काव्य प्रयोजन पर रात में नौ बजे लाइव कक्षा में प्रश्न कराए जाएंगे। इसीलिए लेक्चर को पूरा जरूर देखें और जो चीज़ें समझाई जाती हैं उस पर गौर करें, जो लिखाई जाती हैं उन्हें लिखते भी चलें।